Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी holi special मिठाई chasni Bali Gujiya. होली है और gujiya ना बनी ऐसे कैसे हो सकता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी chasni Bali Gujiya. ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने ले लिया है दो कप मैदा। दो कप मैदा के साथ मैं एक पिंच नमक ऐड करूंगी। नमक डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। और इसमें मैं ऐड करूंगी दो टेबलस्पून घी। घी बहुत ज़्यादा मेल्टेड नहीं होना चाहिए, मीडियम टाइप का होना चाहिए। पहले मैंने एक वन टेबलस्पून घी ऐड किया, उसके बाद आटा इसमें बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर दोबारा वन टेबलस्पून घी ऐड करके इसको बहुत अच्छा से मसल मसल के इस तरह से बना लिया। ये देखिए, इस तरह से मुट्ठी करेंगे, ये थोड़ा सा नॉट्स टाइप का बनेगा, थोड़ा सा प्रेस करेंगे तब टूटेगा। इट मीन्स मयान इसमें बहुत सही है। इस टाइम मैं ऐड करूंगी पानी। पानी ऐड करके इसको धीरे धीरे करके गूथेंगे और बहुत सारा पानी एक साथ नहीं ऐड करना है, क्योंकि इसका जो डो बनता है ना वो थोड़ा सा टाइट बनाना है। जितना अच्छे से टाइट डो बनाएंगे ना तो ये जो gujiya है बहुत अच्छा खस्ता बनेगा। ये देखिए, मैंने एक टाइट सा डो बना लिया है और इसको मैं ढक के 20 मिनट के लिए रेस्ट में रख दूंगी। मैंने दो कप मैदा के लिए एक कप पानी लिया था, इतना यूज़ हुआ है और इतना पानी मेरा बच गया है। हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा मेरा पानी यूज़ हुआ है। अब मैं आ गई हूँ इसका फीलिंग्स बनाने के लिए। तो मैं कढ़ाई में डाली हूँ एक टेबलस्पून घी और इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स ऐड कर, कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेना है। उसके बाद मैं इसको कूट के बारीक कर लूँगी। जस्ट हल्का सा रोस्ट करना है। मैंने लिया था काजू, किशमिश और अखरोट। आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं और कुछ स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें डाल रहे हैं कोकोनट पाउडर, उसको भी अच्छा से मैंने रोस्ट कर लिया है। फिर मैं डाल रही हूँ सूजी। फीलिंग्स का जो क्वांटिटी है अपने हिसाब से आप बना सकते हैं, थोड़ा सा बच भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं। और सूजी को भी बहुत अच्छे से रोस्ट कर लेना है, कच्चा ना रहे, एकदम रेड रेड करके रोस्ट कर लेना है। और गैस इस टाइम बिल्कुल स्लो है, क्योंकि ज़्यादा गैस बढ़ाएंगे तो ये जल जाएगा। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, एकदम रेड रेड हो गया है। इसमें मैं बाकी सारा चीज़ें डाल दूंगी। जो ड्राई फ्रूट्स मैंने रोस्ट किया था उसको मैंने बारीक कूट लिया है। सूजी आ, सूजी में आ, कोकोनट का जो पाउडर था वो सारे चीज़ मैं डाल दूंगी। और इसमें मैं डालूंगी मावा। मावा भी आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और मैं ऐड कर रही हूँ शुगर। शुगर मैं एक कप ऐड की हूँ, आप अपने हिसाब से ऐड करें। और सारे चीज़ों को अच्छे से ड्राई करके रोस्ट कर लेंगे। और रोस्ट मतलब उसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो क्या है, ये जितना ड्राई होगा ना उतना ही अच्छा बनेगा। अब मैं इसका चाशनी बना लेती हूँ। मैंने लिया है एक कप शुगर और इसमें एक कप से थोड़ा सा कम मैंने पानी ऐड किया है और इसको मेल्ट होने तक ऐसे धीरे धीरे चलाते जाएंगे। ये देखिए मेल्ट हो गया है। इसका एक तार दो तार ऐसे चाशनी नहीं बनाना है, जस्ट ऐसे चिपचिपा होगा ना तब इट मीन्स ये रेडी हो गया है। मैंने इसको निकाल भी लिया है। ये ठंडा होने के बाद ऐसे देखना है, नहीं तो फिर हाथ में बहुत ज़्यादा गर्म लग जाएगा।
अब मैं ये देख रही हूँ, ये जो मेरा जो डो रखा हुआ था ये देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। इसको हल्का सा मैंने गूंथ भी लिया है और इसको ऐसे इक्वली ऐसे काट कर लेंगे। तो इसमें क्या है, gujiya एकदम इक्वल साइज का बनेगा। मेरे पास है gujiya मेकर, तो उसी से मैं ज़्यादातर gujiya बनाती हूँ। तो इसमें क्या है, एकदम सेम साइज का gujiya बनता है। तो जैसे पूड़ी बनाते हैं उस हिसाब से हल्का सा ले इस तरह से लेची बना लेंगे। मयान अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो बिना आ, इसमें कोई मैदा वगैरह डाले इसको बेल सकते हैं, बट मैंने थोड़ा सा कम डाला था तो इसलिए थोड़ा मैदा मैंने ऐड किया है। ये देखिए ये है gujiya मेकर, ये दस रुपये में मार्केट में मिल जाता है। इसके बीचों बीच इस तरह से मैं रख दूंगी और थोड़ा सा जो ये जो पूरी टाइप का जो बनाई हूँ ना, ये थोड़ा सा बड़ा बनाना है और इसके बीच में इस फीलिंग्स को रख देंगे और जो इसका किनारा है, किनारे में ऐसे पानी डाल लगा देंगे। पानी लगाने से ना ये बहुत अच्छे से लॉक हो जाएगा, फ्राई करते वक्त ये फटेगा नहीं। और ये पूरी बहुत ज़्यादा मोटा और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है। बहुत ज़्यादा मोटा कर देंगे तो ये क्रिस्पी नहीं होगा। थोड़ा सा पतला और मोटा के बीच वाला जो पोर्शन है ऐसे करना है। और इसको अच्छे से ऐसे प्रेस कर देंगे तो ये अच्छे से लॉक हो जाएगा। और साइड वाला जो है ये देखिए, इसलिए मैंने बोला था थोड़ा सा बड़ा करना है, साइड वाला को इस तरह से काट कर देना है। इसको मैं फेंकूंगी नहीं, बाद में गूंथ के इसको भी मैं gujiya बना लूंगी। इस तरह से बहुत आसानी से आप gujiya बना सकते हैं। अगर आपके पास gujiya मेकर नहीं है तो बाई हैंड भी आप बना सकते हैं, वो भी मैं एक दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए कितना अच्छा से बन गया है। अब मैं इसको एक थाली में रख लेती हूँ और एक कपड़ा को भिगो के उसको अच्छा से निचोड़ लेंगे और इसके ऊपर डाल देंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है। कपड़ा गीला नहीं होना चाहिए, उसको अच्छा से निचोड़ लेना है। ये देखिए मैंने एक पूरी बना लिया है, उसके बीचों बीच इस तरह से फीलिंग्स को रखना है और इस तरह से इसको मोड़ देना है। जहाँ पे नहीं मुड़ता है वहाँ पे आप पानी लगा सकते हैं, पानी लगाने से बहुत इजीली मुड़ जाता है। और साइड से इस तरह से इसको इस तरह से प्रेस करते जाना है तो बहुत अच्छे से ये लॉक हो जाता है। और इसको अच्छे से और लॉक करने के लिए और थोड़ा सा डिजाइन देने के लिए थोड़ा सा इस, इस तरह से किनारे प्रेस करेंगे तो इसका कान निकल जाता है। जो कान निकल जाता है उसको जस्ट पकड़ के और नीचे ऐसे मिला देना है। तो इसमें क्या है, ये डबल लॉक भी हो जाता है, एक डिजाइन बन जाता है, देखने में भी सुंदर लगता है और ये बहुत ईजिली फटता भी नहीं है तेल में। ये देखिए कितना अच्छे से बन गया है। इस तरह से अपना आप, अपने हाथों से भी आप बना सकते हैं, बट मैं हमेशा gujiya कढ़ाई में मैंने ऑयल रख दिया है। ऑयल को चेक करने के लिए थोड़ा सा डो मैंने डाला है। ये देखिए हल्का हल्का बबल्स जब आता है तब मैं gujiya को डाल दी हूँ। Gujiya थोड़ा टाइम बाद वेट करने के बाद gujiya जब तेल के ऊपर आ जाता है इसको ऐसे पलट देंगे। और गैस इस टाइम मेरा बिल्कुल स्लो है, पंद्रह मिनट लगा है इसे मुझे फ्राई करने में। स्लो गैस में gujiya को पकाना है, नहीं तो gujiya के ऊपर बबल्स आ जाता है। ये देखिए ये gujiya मेरा बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इस gujiya को निकाल के मैं सीधा डाल दूंगी चाशनी में। चाशनी इस वक्त थोड़ा सा गर्म होना चाहिए तभी डालना है।
और दो मिनट बाद मैं चाशनी से इसे निकाल लूँगी। अगर आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट खाना चाहते हैं तो पाँच मिनट रखें, नहीं तो दो मिनट बाद चाशनी से निकाल लें। ये देखिए मैंने निकाल लिया है, देखने में कितना यामी लग रहा है। आई होप गाइज मेरा ये रेसिपी आपको अच्छा लगा होगा। Thanks for watching.